और मामू dauri कर ही रहे हैं, अब आग सेक रहे हैं और रेस्ट भी कर रहे हैं। अभी हम लोग धान को ओसा रहे हैं, यानी कि धान उसका ये देखिए गर्मा गर्म धुसका। हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप लोगों का स्वागत है नए वीडियो में। मैं अच्छी हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी अच्छे ही होंगे। और अभी हम लोग जा रहे हैं dhan misai करने के लिए खलिहान में, और आग भी हमने जला लिया है। और गांव में सुबह से ही खाना वगैरह बनना स्टार्ट हो जाते हैं। और आज नाश्ता में बनने वाला है धुसका। तो यहाँ पर मामी चावल और उड़द को पीस रही हैं। मामू बैलों को निकाल रहे हैं खलिहान में लेने के लिए। और ये है गोहार घर। चल, और बैलों को भी पता है कि कहाँ जाना है, तो देखिए सीधे खलिहान की ओर ही चल रहे हैं। और मामू यहाँ पर सब बैलों को एक साथ में बांध रहे हैं। और ये बांधते हैं वाला रस्सी को क्या बोलते हैं मामू?
जोरी।
जोरी ना, ये जो रस्सी है इसको जोरी बोलते हैं। और इसी से मामू बांधे हैं सब बैलों को। अभी सुबह के 3:30 बज रहे हैं और मामू dauri करना स्टार्ट कर दिए हैं। और अभी काफ़ी ज़्यादा ठंड है और मामू dauri कर ही रहे हैं। और यहाँ लाइट की व्यवस्था नहीं है, इसलिए थोड़ा सा अंधेरा लग रहा है। उस साइड में मामू dauri कर रहे हैं और आज काफ़ी ज़्यादा ठंड है तो हम लोग आग जला रहे हैं। अभी सुबह के 4 बज रहे हैं और आसमान में देखिए चांद दिखाई दे रहा है। और इधर मामू dauri कर रहे हैं और dauri एक बार का लगभग होने ही वाला है। और धान मिसाई करते करते काफ़ी थकावट लग जाती है। तो ये वाला जो है इसको हमारे यहाँ खापू कांदा बोलते हैं। इसे हम लोग अभी आग में पकाएंगे। तो मैं इसको यहाँ डाल देती हूँ और ये धीमा आंच में अभी पकेगा। कांदा को मैं ढक दी हूँ और ये आग जो है धीरे धीरे जलेगा और कांदा अच्छी तरह से पक जाएगा।
धान को हम लोग पलट रहे हैं।
हाँ, इसे क्या होता है कि कुछ जो धान रह जाते हैं नीचे वो भी अच्छी तरह से झड़ जाते हैं।
हाँ, नीचे वाला भी।
और जिससे मामू धान को पलट रहे हैं उसको बोलते हैं अखैन।
अखन
और ये जो तरीका है dauri करने का, ये बहुत पुराना तरीका है और एक पारंपरिक तरीका है। ज़्यादातर आज भी इसी तरीके से धानों की मिसाई की जाती है। हाँ, अभी गांव में कहीं कहीं मशीन वगैरह भी आ गए हैं, tractor से भी मिसाई की जाती है। लेकिन इससे क्या है कि पैसे बहुत ज़्यादा लगते हैं तो बहुत लोग इसे नहीं करा पाते हैं। और धान अगर किसी के पास में कम होता है तो इस तरीके से dauri किया जाता है।
जब धान की dauri की जाती है तो इंसान तो मेहनत करते ही हैं, बैलों का उससे ज्यादा मेहनत होता है। और बैल खाते जाते हैं पुआल और साथ में dauri भी होता है। अभी dauri खत्म हो गई है और बैलों को हम लोग बाहर निकाल चुके हैं और थोड़ी देर हम लोग आग सेक रहे हैं और रेस्ट भी कर रहे हैं। dauri करने के बाद में बैल जो है खलियान से बाहर आ गए हैं और इधर में पुआल खा रहे हैं।
बैल निकाल करके अब हम लोग पुआल को झाड़ रहे हैं ताकि ऐसा करने से धान नहीं भागे। ऐसे करके ऐसे फेंक रहे हैं बाहर में।
और ये देखिए धान दिखने लगा है, ये है धान,
हम लोग सुबह सुबह dauri करने से मतलब इसमें पुआल थोड़ा भींज रहता है सीट से, इसमें कुहुड़ नहीं होता है और उड़ता नहीं है।
यानी कि उड़ता नहीं है ना,
और दोपहर को करने से पूरा धूप में सूख जाता है पुआल और एकदम पूरा
उड़ता है तो फिर खुजली होता है ना।
उड़ता है तो खुजली होता है।
हाँ हाँ हाँ, इसीलिए ज्यादातर सुबह के समय ही dauri किया जाता है ना।
हाँ, इसलिए ज़्यादातर हम लोग सुबह में ही मतलब खेतते हैं।
हाँ हाँ, धान के ऊपर जो थोड़े बहुत पुआल रह जाते हैं उसको झाड़ू करके मैं निकाल रही हूँ। तो इस तरीके से करने से भी धान जो है कुछ बहुत साफ हो जाता है।
पूरा कच्चा है धान, ये सूखे देख पड़ी खेते में भींज रहा है नहीं।
हाँ, बहुत अच्छा चाय।
एकदम टेस्टी चाय बनाए है मामी। धान की मिसाई के पहले बहुत सारी तैयारियां करनी पड़ती है। तो सबसे पहले ये जो जमीन है खलियान, इसको मिट्टी से छाबा जाता है। उसके बाद इसकी गोबर से लिपाई की जाती है और ये जब अच्छी तरह से सूख जाती है उसके बाद ही इसमें धान की मिसाई की जाती है। क्या बोलते हैं मामू, बता दीजिए।
ये धान जमा कर रहे हैं, इसको बोलते हैं पट्टा।
धान जमा करने वाला पट्टा ना।
हाँ, धान जमा करने वाला पट्टा है।
अच्छा।
इसको हम लोग अब एक जगह मतलब जमा कर रहे हैं।
और ये जो धान हम लोग निकाले हैं मामू, लगभग ये कितना बोरा हो जाएगा?
ये होगा 6-7 बोरा हो जाएगा।
अभी हम लोग धान को ओसा रहे हैं, यानी कि धान को साफ कर रहे हैं। और ये वाला है धान को ओसाने के लिए वाला पंखा है, तो इसको इस तरह से चलाया जाता है। पहले धान को ओसाने के लिए हवा का इंतजार करना पड़ता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब इस तरह के हाथ से घुमाने वाले पंखे भी आ गए हैं और इलेक्ट्रिक पंखे भी आ गए हैं, तो धान को ओसाना जो है आसान हो गया है। और ये है धान का पुआल, जिसको कि हम लोग एक जगह जमा करके रखे हैं और ये बैलों के चारा के लिए यूज होता है। अभी हम लोग धान को घाट रहे हैं और इसको सुखाएंगे। और इसके अंदर हमने खापू कांदा पकाने के लिए रखा था, तो उसको हम लोग निकाल लेते हैं। ये देखिए, ये पक गया है अच्छी तरीके से। और यहाँ का काम हो गया है खत्म। और अभी हम लोग जा रहे हैं घर। बैलों को हम लोग खिला पिला करके लेके आ गए हैं और यहाँ पर मामू बांध दिए हैं बैलों को। इसके बाद इनको बाद में लेकर के जाएंगे खेतों की ओर चराने के लिए। और अभी हम लोग आ गए हैं नीम का दतवन लेने के लिए। हम लोग दतवन करके आ गए हैं। अब चलिए खापू कांदा को छीलते हैं और खाते हैं। और ये है नमक, और नमक के साथ में खापू कांदा खाना काफी अच्छा लगता है। और अभी हम लोग खलियान से घर आ गए हैं और आज हमारे नाश्ते में बन रहा है धुस्का। ये देखिए गर्मा गर्म धुस्का। और नाश्ते में है आज धुस्का और गर्मा गर्म मटर का छोला, और खाने में ये काफी अच्छा लग रहा है। हमने नाश्ता कर लिया है और आज की वीडियो में आप लोगों को दिखलाई कि हमारे यहाँ धान की मिसाई कैसे की जाती है। तो आप लोगों को आज का वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए। अब हम मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।